कि ना ही आपका ग्रीस का Tourist visa लग रहा है, ना ही आपका ग्रीस का वर्क वीज़ा लग रहा है, ना ही आपका ग्रीस का स्टडी वीज़ा लग रहा है। और उसके बाद हेलो सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, एक बार फिर स्वागत है mrsingh चैनल पे एंड I hope बिल्कुल अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Schengen visa की एंड uh, कुछ इंटरनेशनल फ्लाइट्स की। तो एक्चुअली बहुत ज़्यादा वीडियोस वायरल हो रही हैं, Schengen Visa Open हो चुका है, आप Tourist visa अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि माल्टा Tourist visa Open हो गया, माल्टा VFS open हो चुका है, पोर्चुगल ओपन हो चुका है, या हम बात करें स्पेन ओपन हो गया, इटली ओपन हो गया, फ्रांस ओपन हो गया। तो यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि Schengen visa अभी तक नहीं ओपन हुआ, तो प्लीज़ थोड़ा सा लाइक अवेयर रहिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस के कारण मे भी हो सकता है देखिए आपका पैसा ख़राब हो जाए, आपका वैल्यूएबल टाइम ख़राब हो जाए। कुछ एजेंट्स क्या करते हैं, आपकी फाइल्स लेने के चक्कर में आपको लाइक एक्सेप्ट कर लेते हैं, आपको एक क्लाइंट बना लेते हैं, राइट। ओपन हुआ या नहीं हुआ वो डजेंट मैटर, वो बात की बात है आपके लिए, बट आपकी फाइल जो है वो ऑलरेडी सबमिट हो जाएगी, बाद में आप विड्रॉल तो कर नहीं सकते। तो इसी कारण जो है आपको बताया जा रहा है कि Tourist visa Open हो गया या कुछ वीज़ा एक्सेप्ट हो रहे हैं, आपको डेट मिल जाएगी, अप्रूवल मिल जाएगी, तो थोड़ा सा अवेयर रहना पड़ेगा। सपोज कीजिए आप किसी भी कंट्री के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं Tourist visa, अगर किसी एजेंट ने बोल भी दिया आपको कि Tourist visa इस कंट्री का ओपन हो चुका है, तो आप क्या कर सकते हैं उस चीज़ के अंदर, उस कंट्री की VFS Global या डायरेक्टली उनको मेल कीजिए लाइक अभी ओपन हुआ है या नहीं हुआ। तो इस मेल से आपको पता चल जाता है कि हाँ अगर ओपन हुआ है तो it's good, आपको प्रॉपर वे से वो वहाँ पर मेल मिल जाएगी कि आप मंडे, थर्सडे, वेंसडे या जो भी वर्किंग डेज होंगे, टाइमिंग जो होगा आप उस टाइम के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो मेन मोटिव इस वीडियो का ये है कि आपको बता देना चाहता हूँ कि Schengen visa अभी ओपन नहीं हुआ। आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो जुलाई के अंदर बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं Tourist visa Open होने के लिए, इंडियंस के लिए स्पेशली, क्योंकि ऑलरेडी मैं बता देना चाहता हूँ कि माल्टा, फ्रांस, इटली, स्पेन, ये चार कंट्री ऐसी हैं जिन्होंने अपना टूरिज्म स्टार्ट कर दिया है ऑलरेडी, बट जो यूएई कंट्रीज के अंदर रहते हैं वो अपना Schengen visa अप्लाई कर सकते हैं। बट इंडियंस, बांग्लादेशी, पाकिस्तान ऐसी कंट्रीज़ के लिए अभी Tourist visa नहीं ओपन हुआ क्योंकि हम ऑलरेडी रेड जोन के अंदर हैं। तो थोड़ा सा अवेयर होने की ज़रूरत है, that's it, nothing else. और आप अपना वैल्यूएबल पैसा, वैल्यूएबल टाइम अपना बचा सकते हैं। और हम बात करें इटली और ऑस्ट्रिया की, इटली ने ऑलरेडी बता दिया है अपने ऑफिशियल न्यूज़ के अंदर कि वो बता रहे हैं कि अगर जिन लोगों के पास वैक्सीनेटेड पासपोर्ट है, वैक्सीनेटेड सर्टिफिकेट है, वो इटली के अंदर ट्रैवल कर सकते हैं, राइट, वो भी 15 जून के बाद। और उसके बाद ऑस्ट्रिया ने भी ऑलरेडी 36 प्लस कंट्रीज़ ऐसी हैं, जैसे कि नॉन यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें, Australia, New Zealand, Canada, Singapore, Thailand, ऐसी कंट्रीज़ से ऑलरेडी ऑस्ट्रिया ने बोल दिया कि आप हमारी कंट्रीज़ के अंदर आ सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं मिडल ऑफ जुलाई के बाद। तो बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है। और स्पेन ने भी बता दिया जुलाई के अंदर अपना टूरिज्म स्टार्ट करने जा रहा है, राइट, पूरे यूरोप के अंदर। तो उसके बाद हम बात करें कि ग्रीस ने ऑलरेडी अपना स्टार्ट कर दिया है, साइप्रस ने अपना टूरिज्म स्टार्ट कर दिया है। अगर आप ऐसी कंट्रीज़ के अंदर ट्रैवल करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, मोस्टली इंडियंस के लिए, क्योंकि जुलाई के अंदर, मे बी मिडल जुलाई के अंदर आपको बहुत पॉजिटिव न्यूज़ मिलने वाली है।
क्योंकि टूरिज्म ओपन हो रहा है, इनके पास सिर्फ समर अक्टूबर तक ही समर है, राइट। तो इस समर को लाइक इस समर के अंदर जीडीपी को ग्रो करने के लिए यूरोपियन कंट्रीज़ क्या करते हैं, सभी टूरिज्म को ओपन करेंगे अभी। तो जैसे ही ओपन करेंगी तो मोस्ट प्रोबेबली हम बात कर सकते हैं कि इंडिया के हालात अब बिल्कुल ठीक है। तो नॉर्मली बहुत ज़्यादा कम केसेस आते हैं वहाँ पर। न्यू दिल्ली भी ओपन हो रहा है तो वहाँ पर VFS Global भी आधे ओपन हो चुके हैं। एंड आपको बता देना चाहता हूँ कुछ शेंजन कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनके अंदर ऑलरेडी वर्क वीज़ा की फाइल्स एक्सेप्ट हो रही हैं, स्टडी वीज़ा की फाइल एक्सेप्ट हो रही है, बट टूरिज्म के पर्पस अगर आप बात करना चाहते हैं तो वो अभी ओपन नहीं हुआ। तो इसीलिए थोड़ी ये छोटी सी वीडियो के अंदर बस यही मोटिव था कि टूरिज्म अभी नहीं ओपन हुआ, जैसे ही ओपन होगा आपको अपडेशन मिल जाएगी। तो इसीलिए कहता हूं कि mrsingh चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको study visa, tourist visa and working visa की इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। तो साथ साथ आपको बता देना चाहता हूं कि ग्रीस एम्बेसीज अभी ओपन नहीं हुई, वो बंद हैं, VFS Global India के अंदर बंद हैं, अभी तक उन्होंने कोई भी डेट मेंशन नहीं की हुई। एंड जो लोग कहते हैं कि आप वर्क वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, आप स्टडी वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, राइट, Tourist visa तो अभी ओपन नहीं हुआ, जैसे ही ओपन होगा वो भी अपडेशन आपको मिल जाएगी। एंड आपको बता देना चाहता हूँ कि ना ही आपका ग्रीस का Tourist visa लग रहा है, ना ही आपका ग्रीस का वर्क वीज़ा लग रहा है, ना ही आपका ग्रीस का स्टडी वीज़ा लग रहा है। और उसके बाद इन द एंड बहुत क्वेश्चंस आते हैं कि ग्रीस फैमिली वीज़ा का क्या हुआ, वो ग्रीस फैमिली वीज़ा भी नहीं लग रहा। अगर जब भी शुरू होगा वो आपको मैं अपडेशन प्रोवाइड कर दूंगा। एंड आपको पता होना चाहिए कि फैमिली वीज़ा के अंदर छः महीने भी लग सकते हैं, आठ महीने भी लग सकते हैं, साल भी लग सकता है, डेढ़ साल भी लग सकता है, दो साल भी लग सकते हैं। तो फैमिली वीज़ा के अंदर कोई भी आपका एक पर्टिकुलर टाइम नहीं होता कि आपका वीज़ा सिक्स मंथ के अंदर आ जाएगा या थ्री मंथ्स के अंदर आ जाएगा, कोई यहाँ पर एक पर्टिकुलर कोई टाइम पीरियड नहीं है, राइट। तो मे भी हो सकता है कई लोग साल साल हो गया वेट कर रहे हैं ग्रीस फैमिली वीज़ा के लिए, एक एक साल डेढ़ डेढ़ साल हो गया बट उनका वीज़ा अभी तक नहीं आया। तो वर्किंग वीज़ा के अंदर भी ऐसा ही कुछ होता है, छः महीने साल भी लग जाता है। तो प्लीज़ अभी तक कुछ भी ओपन नहीं हुआ ग्रीस के लिए स्पेशली, जैसे ही अपन हो, ओपन होगा मैं आपको वो भी अपडेशन प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप थोड़ा सा अवेयर रहें एंड अपनी फाइल जो है एक वैल्यूएबल टाइम के अंदर लगा पाएँ। इन द एंड आपको बता देना चाहता हूं कि जैसे आप सब लोगों को मालूम है कि एयर इंडिया की फ्लाइट्स जो हैं वो बंद हैं, राइट। और अब क्या हुआ, एक लेटेस्ट न्यूज़ के अंदर कल एक न्यूज़ आई थी जिसके अंदर से एमिरेट्स की फ़्लाइट्स भी बंद हो चुकी हैं थर्टी जून तक, राइट। आप यहाँ पर एक ऑफिशियल मेल दे, एक पेपर देख सकते हैं, यहाँ पर ऑलरेडी गवर्नमेंट का पेपर है, ये खुद कोई मेरा एडिट नहीं किया हुआ, ये गवर्नमेंट का पेपर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है थर्टी ऑफ जून तक एम जो है फ़्लाइट्स, इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बंद है, बंद रहेंगी, सस्पेंड की हुई हैं। अब एमिरेट्स ने भी बता दिया कि अगर लोग इंडिया से यूएई जाना चाहते हैं तो उनके लिए भी फ़्लाइट्स बंद हैं, तो वो भी ट्रैवल नहीं कर पाएंगे। तो ये उनके लिए बैड न्यूज़ है। अगर कोई भी लोग यूएई में जाना चाहते हैं तो वो ये आपके लिए काफ़ी बैड न्यूज़ हो सकती है। बट जुलाई के अंदर मोस्ट प्रॉब्ली बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ आने वाली है, Tourist visa के रिगार्डिंग आने वाली हैं। और आप अगर किसी भी टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिए, आपको प्रॉपर वे से इन्फॉर्मेशन जो मिलेगी। मेरी कोशिश रहती है कि आपको मैं एक वैल्यूएबल कंटेंट प्रोवाइड करता रहूँ ताकि आप थोड़ा सा अवेयर रहें, आप अपना वैल्यूएबल टाइम, वैल्यूएबल पैसा अपना सेव करते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।